नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने रविवार को कहा कि अपराध और अपराधी भौगोलिक सीमा को नहीं मानते हैं, इसलिए लॉ एनफोर्समेंट एजेंसियों को भी इन बॉर्डर्स को बाधा नहीं मानना चाहिए। एजेंसियों को इन बॉर्डर्स को अपराध का हल निकालने के लिए मीटिंग पॉइंट के तौर पर देखना चाहिए। शाह ने ये बात दिल्ली में सीएलईए और सीएएसजीसी में कही। उन्होंने कहा कि जैसे ही तीन नए क्रिमिनल जस्टिस लॉ देश में लागू हो जाएँगे तो हर व्यक्ति को एफआईआर दर्ज कराने के तीन साल के अंदर हाई कोर्ट के स्तर तक न्याय मिलेगा। अमित शाह ने कहा कि मौजूदा समय में व्यापार और अपराध के चलते अब भौगोलिक सीमाएँ अप्रासंगिक हो गई है। ऐसे में हमें व्यापार में झगड़ों और अपराध से डील करने के लिए हमें कोई नया सिस्टम और परंपरा शुरू करनी होगी। उन्होंने कहा कि सरकारों को इस दिशा में काम करना चाहिए, क्योंकि छोटे से साइबर फ्रॉड से लेकर ग्लोबल ऑर्गेनाइज्ड क्राइम तक, स्थानीय झगड़ों से लेकर बॉर्डर पर विवादों तक और स्थानीय अपराधों से लेकर आतंकवाद तक सभी किसी न किसी तरह से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और भारतीय साक्ष्य कानून के बारे में बताते हुए गृह मंत्री ने कहा, इन कानूनों को लागू होते ही भारत के पास दुनिया का सबसे आधुनिक क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम होगा। ये तीन कानून ब्रिटिश काल के Indian Penal Code, Code of Criminal Procedure और इंडियन एविडेंस एक्ट 1872 की जगह लेंगे। गृह मंत्री ने कहा कि सरकार ने ऐसे मॉडल पर काम किया है जहाँ न्याय में ये तीन चीजें शामिल होगी, एक्सेसिबल, अफोर्डेबल और अकाउंटेबल।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।